वेल, अभी सैटरडे था और छुट्टी थी तो मुझे लगा कुछ सिंपल सा आराम सा परोठा के साथ खाया जाए वैसा कुछ बना लो। और घर पे मेरी मम्मी ने थोड़े चने की दाल भी बॉईल करके रखे थे I mean भिगो के रखे थे तो मुझे लगा उसके साथ और फ्रिज में लौकी थी तो चलो कुछ बना लिया जाए ऐसे करके एक सिंपल वे में Loki ki sabzi प्रिपेयर करिए। तो चलते हैं Loki ki sabzi बनाई कैसे वो पहले देखते हैं। करना कुछ नहीं, हमें एक लौकी ले लेनी है, उसको ऊपर से उसका छिलका उतार लेंगे। छिलका उतारने के बाद लौकी को हमें दो हिस्सों में कट कर लेना है और उसका जो हिस्सा कट करा हो, हुआ होगा ना उसके भी वापस एक हिस्सा बनाना है। लाइक कैसे भी काटो अपनी मर्ज़ी से, मतलब में उसे कुछ स्क्वायर क्यूब में हमें कट करना है। नॉर्मली बहुत सारे लोगों के पास बहुत सारे वेज होते हैं उसे कैसे कट करने थे। मैं चॉप I mean chop board के ऊपर मैं ईजिली कर सकती थी, लेकिन मुझे वीडियो के अंदर दिखाना था कि कैसे मैंने लौकी को कट करा है। इसी के रीज़न से मैंने <laughs> हाथों में पकड़ के ऐसे कट करा। आप चॉप बोर्ड के ऊपर करोगे तो बहुत ईजिली नाइसली हो जाएगा। और चने की दाल जो थी वो सुबह की भिगोई हुई थी ऑलरेडी। और यहाँ पे एक मिक्सी जार के अंदर मसाला ग्राइंड करना है जिसके अंदर आ, क्या बोल रही हूँ मैं, गार्लिक डालना है, chilli flakes I mean green chilli डालना है, थोड़ा सा क्यूमिन डालना है, उसी के साथ कोरिएंडर बिना पानी डाले उसे पेस्ट I mean पीसना है दरदरा सा। फिर पैन पे डालना है ऑयल, उसी के साथ हम उसके अंदर डालेंगे मस्टर्ड ड्राई और उसके साथ थोड़ी सी हींग। ये दोनों चीज़ों को चटकने देंगे और उसके बाद वो हम लोग ने जो मसाला प्रिपेयर करा है सूखे वाला वो ऐड कर लेंगे। मसाला ऐड करने के बाद उन्हें अच्छी तरह से भून लेना है, थोड़े से करी लीव्स डालने हैं। जब भी आप करी लीव्स डालो इस टाइम पे आप उस आप उसके अंदर वो चने वाली दाल है ना भिगोई हुई वो उसके अंदर ऐड करके उसे अच्छी तरह से मिक्स कर लो। मिक्स करने के बाद हमें उसे ढक्कन बंद करके मीडियम फ्लेम पे छोड़ देना है ताकि वो अच्छी तरह से पक जाए, क्योंकि लौकी है ना वो जल्दी पक जाती है। तो हमें पहले चने की दाल को हल्का सा कुक कर लेना है और उसके बाद हम उसके अंदर लौकी ऐड करेंगे। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने उसे ढक्कन बंद करके अच्छी तरह से कुक कर होने के लिए छोड़ दिए। अभी उसके बाद जैसे वो आपके चने की दाल हल्की सी कुक हो जाए, अगर आप उसके अंदर हल्का सा पानी डालना चाहते हो तो आप अपने हिसाब से थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हो। और यहाँ पे मैंने डाली है I mean सूखी वाली लाल मिर्ची जो कम्प्लीटली ऑप्शनल है। और इस स्टेज पे हम लोग डाल देंगे लौकी और उसी के साथ थोड़ी सी हल्दी। अगर आपको कोई मसाला डालना हो जैसे कि गरम मसाला तो आप ऐड कर सकते हो, लेकिन ये वाली सब्जी सिर्फ हल्दी और नमक के साथ बहुत अच्छी लगती है। अभी ये सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद हमें ढक्कन बंद करके लौकी को अच्छी तरह से कुक कर लेना है मीडियम फ्लेम पे। जैसे वो कुक हो जाए उसके अंदर हम लोग डालेंगे कोरिएंडर। ऑलमोस्ट यहाँ पे सब्जी बन के रेडी है। जब भी वो कुक हो रहा ना मुझे लगा वो एक साइड पे बन रही थी और दूसरे साइड में मैं परोठे बना रही थी, क्योंकि मुझे ये गरम-गरम परोठों के साथ खानी थी। जैसे ही ये बन गए मैंने गरम-गरम परोठे निकाले, उसके ऊपर घी लगाया और ये सब्जी को अचार और ऑनियन के साथ खाया। मुझे बहुत पसंद आई। आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे प्लीज़ कमेंट करना। और देखो इतनी अच्छी तरह से बन गया है और लौकी जिसे नहीं पसंद हो ना वो भी ऐसे बना के खाओगे ना तो मैं हंड्रेड परसेंट श्योर हूँ आपको लौकी पसंद आएगी। और यहाँ पे सब्जी बन के रेडी है। आपको ये रेसिपी कैसी लगी comment, like, share, I mean follow, subscribe, bye.